Hello guys, this is Vihaan. HP staff nurse की सीरीज़ का ये सेकंड पार्ट होगा। इस Staff Nurse सीरीज़ में हम इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं। ये वह क्वेश्चंस हैं जो आपके नर्सिंग एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और न्यूज़पेपर मैगजीन्स में भी काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड है, तो आप इन क्वेश्चंस की वैल्यू देख सकते हैं। Staff Nurse के रिगार्डिंग किसी भी प्रकार की हेल्प या नोट्स या क्वेश्चंस टेस्ट लेने के लिए व्हाट्सएप करें। इस बार Staff Nurse का आपका सपना पूरा होना चाहिए। व्हाट्सएप करके टीम से आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं Staff Nurse एग्ज़ाम के रिगार्डिंग। ये रहा हमारी टीम का व्हाट्सएप नंबर। दोस्तों, यहाँ पर पहला क्वेश्चन है साइट फॉर मंटॉक्स टेस्ट, यानी कि मंटॉक्स टेस्ट के लिए कौन सी साइट या जगह, या फिर सिंपल लैंग्वेज में कहूँ तो मंटॉक्स टेस्ट कहाँ से लिया जाता है। दोस्तों, क्वेश्चंस के साथ सिर्फ मैं आपके सामने आंसर रखूंगा ताकि आपको ज़्यादा कन्फ्यूजन्स ना रहें। इसका बिल्कुल सही आंसर होगा इंटीरियर लेफ्ट फॉर आर्म, यानी कि लेफ्ट आर्म की हिस्से का अगला भाग। Option number D is the right answer. दोस्तों, Staff Nurse के रिगार्डिंग किसी भी प्रकार का डाउट, किसी भी प्रकार का क्वेश्चंस व्हाट्सएप आप कर सकते हैं, क्रैश कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं Staff Nurse के रिगार्डिंग। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, the next question is painful micturitions. दोस्तों, दर्दनाक दर्द कब? जब पेशाब का बार बार आना होता है, ठीक है। तो इस ऑप्शंस में आपको बताना है कि किस टाइम ज़्यादा दर्दनाक दर्द होती है जब पेशाब का बार बार आना होता है, ठीक है। यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शंस की बात करेंगे, एन्यूराइसिस, यानी कि एन्यूराइसिस का मतलब होता है लगातार पेशाब आना, ठीक है। दसूरिया यानी कि पेशाब में जलन, रिटेंशंस ऑफ यूरिन पेशाब का रोकना, या फिर डायरिया दस्त। अब आपने बताना है इसका सही answer option number B is the right answer, यानी कि डसरिया पेशाब में जलन जब होती है तब दर्दनाक दर्द जो वो होता है, ठीक है। तो इस तरह के आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं और दोस्तों ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बहुत बार बन चुका है, ठीक है। तो आपको याद रखना है option number B. Clear. Next यहाँ पर the next question is amount of solutions used for evacuant enema in adults. Very very important questions.
एडल्ट्स में एवाकंट एनिमा के लिए यूज़ किए जाने वाली जो मात्रा है, जो अमाउंट है, वो कितना है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 500 से 1000 मिलीलीटर जो वो दिया जाता है। ठीक है, एक एवाकंट एनिमा एडल्ट्स के लिए। ठीक है, और ये क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में बहुत बार नर्सिंग के एग्जाम में दोस्तों ये जो क्वेश्चंस हैं वो PGI में टेस्ट हुआ था उसमें भी क्वेश्चंस इंक्लूड रहे थे, एम्स जैसे परीक्षा में भी ये क्वेश्चंस इंक्लूड रहे थे। तो दोस्तों आपके हिमाचल के लिए जो क्वेश्चंस रहेंगे वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो आप इन क्वेश्चंस की वेटेज आप देख सकते हैं। ठीक है, अच्छी प्रिपरेशन के लिए व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, drugs use to relieve pain. दोस्तों दर्द से राहत के लिए, ठीक है, रिलीव के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवाएं कौन सी है? दोस्तों ऑप्शंस आपके सामने हैं, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एनाल्जेसिक। एनाल्जेसिक होती है दर्द मिटाने वाली दवाई होती है। ठीक है, आप सभी को पता होगा क्योंकि आपने इसके बारे में स्टडी की होगी। क्लियर। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चंस देखेंगे। The next is hormone secreted by the testes, यानी कि टेस्टेस के द्वारा निकलने वाले हार्मोन को दोस्तों हम क्या कहते हैं? इसका सही आंसर होगा एंड्रोजन्स। एंड्रोजन्स यानी कि दोस्तों नर हार्मोन, मेल हार्मोन इनको हम कहते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। और ये क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में बन चुका है। दोस्तों ये जो क्वेश्चंस है वो आपके मैगजीन्स में भी और न्यूज़पेपर में भी हाईलाइटेड रहा है ये क्वेश्चंस। ठीक है, तो आप इन चीज़ों को स्किप नहीं कर सकते हैं। क्लियर। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चंस देखते हैं। The next question is 1 teaspoon contains ml। दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये क्वेश्चंस दोस्तों क्यों ऐड किया गया? क्योंकि इस क्वेश्चंस के पीछे सर्च भी हो चुकी है। क्यों हो चुकी है मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे क्लियर करवाता हूँ। एक चम्मच जब डॉक्टर सलाह देता है किसी भी दवाई को पीने के लिए, तो दोस्तों उस चम्मच का मतलब कितना होता है, कितने ml की यहाँ पे बात की जाती है? 5 ml की बात की जाती है। ठीक है, अब दोस्तों एक रिसर्च हुई थी जिसमें क्या पाया गया था कि कुछ जब डॉक्टर चम्मच की सलाह देते हैं एक दवाई को पीने के लिए, तो कुछ चम्मच जो है वो साइज़ में बड़े होते हैं और कुछ छोटे होते हैं। ठीक है, तो जो बड़े साइज़ है उनमें 15 ml तक भी दवाई आ जाती है और जो छोटे साइज़ होती है उनमें 5 ml से भी कम आती है। ठीक है, तो एक चम्मच की जब भी डॉक्टर सलाह देता है तो उसका मतलब होता है कि 5 ml कम से कम दवाई उसमें होनी चाहिए। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए इन सब चीज़ों का, और ये क्वेश्चंस हाईलाइटेड भी है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चंस की यहाँ पर बात करेंगे।
The next question is 1 ml contains drops. Very very important questions. 1 ml contains यानी कि 1 मिलीलीटर में कितनी बूंदें होती हैं? इसका सही आंसर होगा 15 drops. Very very important questions. ये जो क्वेश्चन है दोस्तों वो आपके एम्स में भी पूछा जा चुका है, आपके पीजीआई के टेस्ट में भी पूछा जा चुका है और हिमाचल के नर्सिंग एग्ज़ाम में भी पूछा जा चुका है। ठीक है, तो आप इन क्वेश्चंस के ऊपर गौर करिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फुल प्रिपरेशन के लिए व्हाट्सएप करके आप पूरी जानकारी ले सकते हैं, क्रैश कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चंस की हम यहाँ पर बात करेंगे। The next question is average weight of new born baby. Very important questions. एक नए जन्मे बच्चे का जो औसत वजन है वो कितना रहता है? इसका सही आंसर होगा 3 kg। ठीक है, एक नॉर्मल की यहाँ पर बात की गई है। ठीक है, यानी कि इससे ऊपर होगा तो वो भी एक डेंजर साइन है। अगर 250 मतलब 2.5 किलो का भी होगा तो वो भी नॉर्मल है। ठीक है, मतलब इतना आपका 3 kg जो है वो आपका रखा गया है यहाँ पे। ठीक है, एक ऑफिशियल की हम यहाँ पर डाटा की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, तो आपको ऑफिशियल ही सिलेक्ट करना होता है। ठीक है, तो आपको इसका सही आंसर होगा 3 kg। Clear. यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है। The next is how much salt must be added to the 1 liter of water to make a solutions of normal saline. दोस्तों, नमक का घोल बनाने के लिए 1 लीटर पानी में कितना नमक जो वो मिलाया जाना चाहिए? इसका सही आंसर होगा ऑप्शंस नंबर डी, यानी कि 9 ग्राम। ठीक है, नमक का घोल बनाने के लिए 1 लीटर की यहाँ पर पानी की बात की गई है। कितना नमक मिलाना चाहिए? 9 ग्राम उसमें कम से कम होना चाहिए। ठीक है, ये है ऑफिशियल डाटा और ये क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में बन चुका है। किसी भी डाउट के लिए, किसी भी क्वेश्चंस के लिए, किसी भी क्वेरी के लिए, किसी भी हेल्प के लिए क्रैश कोर्स के रिगार्डिंग व्हाट्सएप आप कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन के सामने है। शेयर जरूर करिए। इसी तरह के नेक्स्ट लेक्चर्स भी आपको टाइम टू टाइम मिलेंगे। एक भी नोटिफिकेशन, एक भी लेक्चर्स आपका मिस नहीं होना चाहिए। जय हिंद, जय हिमाचल।